नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
उन्नीस सौ बत्तीस आधारित स्थानीय नीति Jharkhand के लोगों का बपौती अधिकार, शिक्षा मंत्री। Jharkhand में इन दिनों उन्नीस सौ बत्तीस आधारित खतियान नीति और नियोजन नीति लागू करने को लेकर आंदोलन चल रहा है। वहीं कुछ लोग इसका विरोध भी कर रहे हैं। बता दें, Hemant Soren सरकार की सहयोगी पार्टी कांग्रेस राजद उन्नीस सौ बत्तीस खतियान के विरोध में है। इस सब के बीच धनबाद पहुँचे शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने उन्नीस सौ बत्तीस खतियान को लेकर बड़ी बात कह दी है। बता दें, मंत्री जगरनाथ महतो शनिवार को धनबाद जिले के झगराही स्थित चैती दुर्गा पूजा के मौके पर माता का दर्शन करने पहुँचे थे। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि Jharkhand के लोगों का उन्नीस सौ बत्तीस आधारित स्थानीय व नियोजन नीति बपौती अधिकार है, इसे कोई नहीं रोक सकता। जो लोग इसका विरोध कर रहे हैं वे छूट भैया नेता हैं। सरकार के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के द्वारा मैथिली, अंगिका, भोजपुरी भाषा का समर्थन करने के सवाल पर शिक्षा मंत्री ने भी कही। वहीं जेएमएम विधायक लोबिन हेम्ब्रम और सीता सोरेन के अलग राह और नाराजगी को लेकर उन्होंने कहा कि पार्टी में सब कुछ ठीक है, शिबू सोरेन पार्टी के सर्वसर्वा हैं। भाजपा के लोग सरकार को अस्थिर करने में लगे हुए हैं, लेकिन कामयाब नहीं होंगे। Jharkhand में भीषण गर्मी से मौत। Jharkhand में भीषण गर्मी और तेज धूप अब कहर बरपाने लगी है। पूर्वी सिंहभूम जिले में जहां लू लगने से दो महिलाओं की मौत हो गई, वहीं सरायकेला, पूर्वी सिंहभूम और बोकारो में छह छात्र छात्राएँ मूर्छित होकर गिर गए। बता दें, पूर्वी सिंहभूम के सुंदरनगर जादूगोड़ा मुख्य सड़क पर हाड़तोपा के पास एक साठ वर्षीय अज्ञात महिला पेड़ के नीचे बैठकर आराम कर रही थी। इसी बीच अचानक उसके मुंह और नाक से खून निकलने लगा और थोड़ी ही देर में उनकी मौत हो गई। बता दें, सरकारी व निजी स्कूलों में तेज गर्मी व लू के कारण बच्चों के बीमार व बेहोश होने का क्रम जारी है। पूर्वी सिंहभूम जिला के जमशेदपुर प्रखंड स्थित उत्क्रमित मध्य विद्यालय रजमादा की कक्षा छह की छात्रा सरस्वती मांडी कक्षा में ही बेहोश होकर गिर गई। देवघर के त्रिकुट पहाड़ पर हादसा, महिला की मौत, दर्जन भर जख्मी। Jharkhand के एकलौते त्रिकुट रोपवे में रविवार को बड़ा हादसा हो गया। हादसे में एक महिला की जान चली गई, जबकि दर्जन भर से अधिक पर्यटक व यात्री घायल बताए जा रहे हैं। बता दें, आठ घायलों को रेस्क्यू कर सदर अस्पताल लाया गया, जहां एक महिला की मौत हो गई, जबकि सात लोगों का इलाज चल रहा है। उसमें एक बच्चे के अलावा महिला की स्थिति गंभीर बताई जा रही है। देवघर dumka मुख्य मार्ग पर मोहनपुर थाना क्षेत्र स्थित त्रिकुट पहाड़ पर रोपवे में रविवार अपराह्न करीब चार बजे हादसा होने की बात कही जा रही है। जानकारी के अनुसार रामनवमी को लेकर त्रिकुट रोपवे में पर्यटकों की भारी भीड़ जुटी थी। रोपवे परिचालन के क्रम में तार टूट जाने की वजह से एक ट्रॉली ऊपर में गिर गई, जबकि चार पांच ट्रॉलियां आपस में और पहाड़ के पत्थरों में टकरा गई।
रामनवमी शोभा यात्रा का मुख्यमंत्री ने किया अभिनंदन। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि रामनवमी के अवसर पर श्रद्धा और आस्था का सैलाब उमड़ पड़ा है। हर तरफ जय श्री राम के उद्घोष गूंज रहे हैं। हजारों हजार की संख्या में श्रद्धालु श्री राम नवमी की परंपरागत शोभा यात्रा में शामिल हो रहे हैं। यह सब भगवान श्री राम के प्रति हमारी अटूट एवं असीम भक्ति को ही दर्शाता है। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने तपोवन मंदिर निवारणपुर में श्रद्धालुओं को रामनवमी की बधाई और शुभकामनाएँ दी। मुख्यमंत्री ने मंदिर में विधिवत तरीके से पूजा अर्चना कर राज्य एवं राज्यवासियों के सुख समृद्धि और अमन चैन की कामना की। मुख्यमंत्री ने कहा कि रामनवमी की परंपरागत शोभा यात्रा लंबे समय से चलती आ रही है, यह अनवरत चली रहे, यह हम सभी भगवान श्री राम से कामना करते हैं। लोहरदगा में सांप्रदायिक हिंसा, शोभा यात्रा पर पथराव के बाद वाहनों को फूका। Jharkhand के लोहरदगा जिले के सदर थाना क्षेत्र के हिरही गांव में रामनवमी जुलूस पर पथराव की घटना के बाद हिरही और उसके आसपास के गांवों में सांप्रदायिक हिंसा भड़क गई, बवाल मच गया। बता दें, उपद्रवियों ने दर्जन भर वाहनों को फूंक डाला है। सदर थाना क्षेत्र के भोगता बगीचा में रामनवमी मेला में एक समुदाय के लोगों ने पथराव की घटना के बाद आग लगा दी है। मेला स्थल पर 10 मोटरसाइकिल, तीन ठेला, एक टेंपो, चार साइकिल और मेला में लगी कई दुकानों में आग लगा दी गई। दुकानें धो धो कर जल रही है। बता दें, इस घटना में लाखों रुपए की क्षति हुई है। प्रतिशोध की कार्रवाई में दूसरे पक्ष के लोगों ने भोक्ता बगीचा के समीप दो अलग अलग घरों में भी आग लगा दी। 15 अप्रैल तक डेढ़ दर्जन ट्रेनों का परिचालन होगा प्रभावित। Ranchi रेल मंडल ने नॉन इंटरकॉलिंग कार्य के चलते दो ट्रेनों को रद्द करने और कुछ ट्रेनों को शॉर्ट टर्मिंग करने का निर्णय लिया है। इसकी सूची जारी कर दी गई है। हटिया बंडा मुंडा रेलखंड के दोहरीकरण के अंतर्गत हटिया यार्ड के अपग्रेडेशन के लिए 11 से 15 अप्रैल तक नॉन इंटरकॉलिंग का कार्य किया जाएगा। इस दौरान कई ट्रेनें प्रभावित रहेंगी। बता दें, ट्रेन संख्या अठारह एक सौ पचहत्तर, अठारह एक सौ छिहत्तर हटिया झारसुगुड़ा हटिया मेमू एक्सप्रेस और ट्रेन संख्या अठारह छः सौ दो, अठारह छः सौ एक हटिया टाटा नगर हटिया एक्सप्रेस ग्यारह से पंद्रह अप्रैल तक रद्द रहेगी। रामनवमी पर झांकी में दिखी अयोध्या नगरी की रामनवमी। रामनवमी में राम भक्तों का उत्साह देखते ही बन रहा था। खास करके रातू इलाकों से आने वाली दर्जनों अखाड़ों के खिलाड़ी अपने करतब से लोगों को आकर्षित कर रहे थे।
इस बीच कई ऐसी झांकी देखने को मिली जो आकर्षण का केंद्र बना हुआ था। इसी बीच रातू रोड स्थित इंद्रपुरी रामनवमी पूजा समिति की ओर से बुराइयों व अत्याचारी राक्षस के रूप में झांकी निकाली गई, जिसमें दिखाया गया कि कैसे अत्याचारी रूपी दानव को जंजीरों में कैद कर रखा गया है। दूसरी ओर अयोध्या में रामनवमी को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का विशाल कट आउट के साथ झांकी निकाली गई। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस प्रभारी पर जातिवाद का आरोप। कांग्रेस में सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है। अभी हाल में ही प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय में एक युवा नेता और वरिष्ठ कांग्रेस के बीच मोर्चा खुला तो बातें जात पात तक पहुँच गई। बड़ी मुश्किल से मामला संभला, लेकिन कांग्रेस की यह झांकी ऊपर से लेकर नीचे तक देखने को मिल सकती है। खुद प्रदेश कांग्रेस प्रभारी पर भी इस तरह के आरोप लगने लगे हैं। उन्होंने अपने स्तर से जिला संयोजकों की सूची जारी की, जिसमें पार्टी के पूर्व प्रवक्ता आलोक दुबे को गुमला जिला का संयोजक बनाया गया। इस सूची का विरोध पार्टी में शुरू हो चुका है। विरोध इस बात पर अधिक है कि आदिवासी बहुल राज्य में जितने संयोजक आदिवासी बिरादरी से बनाए गए, उतने ही ब्राह्मणों को रखा गया। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत Jharkhand में बांटे गए छत्तीस सौ नवासी करोड़ रुपए के ऋण। केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना प्रधानमंत्री मुद्रा योजना Jharkhand में अन्य योजनाओं की अपेक्षा बेहद परिणाम दे रही है। आंकड़े इसकी पुष्टि कर रहे हैं। राज्य में प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत Jharkhand में समेकित रूप से बैंकों से छत्तीस सौ नवासी पॉइंट तीन आठ करोड़ रुपए का ऋण वितरित किया गया है। यह कर्ज सात लाख चालीस हज़ार पाँच सौ तैंतालीस लाभुकों को अपेक्षाकृत छोटे उद्यम शुरू करने के लिए मुहैया कराया गया। इसके तहत औद्योगिक गतिविधियों के साथ साथ कृषि क्षेत्र से संबद्धता उद्योगों के लिए भी मुद्रा योजना के तहत ऋण उपलब्ध कराया जा रहा है। Jharkhand में कोरोना के एक भी नए केस नहीं मिले हैं, जबकि एक मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या छत्तीस है। भारत में एक हज़ार चौवन नए केस मिले हैं, जबकि बारह सौ अंठावन मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सत्ताईस हज़ार एक सौ सतासी है। रघुबर दास ने लोहरदगा घटना की निंदा की। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुबर दास ने लोहरदगा में रामनवमी मेले में हुए हिंसक घटना की कड़ी निंदा की है। उन्होंने कहा है कि पिछले दो साल में लोहरदगा में बहुसंख्य समाज को निशाना बनाए जाने की दूसरी घटना है। इसके अलावा Ranchi समेत राज्य के अन्य क्षेत्रों में भी बहुसंख्य समाज को निशाना बनाया जाता रहा है, लेकिन सांप्रदायिक तत्वों के आगे Hemant सरकार नतमस्तक है। पूर्व सीएम ने डीजीपी से फोन पर बात कर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की कड़ी मांग की है।
नक्सली प्रभावित इलाकों में पंचायत चुनाव कराना होगा चुनौतीपूर्ण। Jharkhand में पंचायत चुनाव का बिगुल फूका जा चुका है। ऐसे में नक्सल प्रभावित जिलों में शांतिपूर्ण मतदान कराना पुलिस प्रशासन के लिए चुनौतीपूर्ण होगा। नक्सल व उग्रवाद प्रभावित कई क्षेत्र ऐसे हैं जहां नेट कनेक्टिविटी आज भी नहीं है। ऐसे क्षेत्रों में चुनाव संपन्न कराने को लेकर राज्य पुलिस ने आयोग से अतिरिक्त अर्धसैनिक बलों की मांग पूर्व में की थी, लेकिन आयोग की ओर से कहा गया कि राज्य में पहले से नक्सल अभियान को लेकर अर्धसैनिक बलों की तैनाती है। ऐसे में चुनाव के मद्देनजर अलग से अतिरिक्त अर्धसैनिक बलों को देना संभव नहीं है। यानी राज्य पुलिस को अब अपने ही दम पर पंचायत चुनाव संपन्न कराना होगा। बता दें, राज्य में लातेहार, लोहरदगा, पलामू, गढ़वा, खूंटी, dumka, बोकारो, गिरिडीह, गुमला, चाईबासा, चतरा, हजारीबाग व Ranchi का कुछ हिस्सा नक्सल व उग्रवाद प्रभावित माना जाता है। Ranchi के रिम्स में 226 सीटों पर वैकेंसी। रिम्स की स्वास्थ्य सुविधा को बेहतर करने की बड़ी संख्या में एसोसिएट प्रोफेसर से लेकर रेजिडेंट डॉक्टरों की नियुक्ति होगी। कुल 226 पदों पर होने वाली नियुक्ति के लिए 26, 27 और 28 अप्रैल को इंटरव्यू होगा। रिम्स में नियुक्ति के लिए सबसे अधिक पद सीनियर रेजिडेंट के हैं, जिनकी संख्या बासठ है। Jharkhand में आठवीं, नौवीं, ग्यारहवीं की फर्स्ट टर्म परीक्षा का अगले सप्ताह जैक जारी करेगा प्रोग्राम। Jharkhand में कक्षा आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की फर्स्ट टर्म की बोर्ड परीक्षा पंचायत चुनाव से पहले लेने की तैयारी है। परीक्षा में लगभग तेरह लाख परीक्षार्थी शामिल होंगे। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल द्वारा परीक्षा की तिथि अगले सप्ताह जारी कर दी जाएगी। परीक्षा मई के दूसरे सप्ताह में ली जा सकती है। बता दें, कोविड नाइन्टीन के संक्रमण के कारण वर्ष 2022 की कक्षा आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं समेत मैट्रिक एवं इंटर की परीक्षा दो टर्म में लेने का निर्णय लिया गया था। उपराष्ट्रपति ने Jharkhand के छऊ गुरु तपन को किया सम्मानित। Jharkhand के सरायकेला खरसावां जिले के छऊ गुरु सह राजकीय छऊ कला केंद्र सरायकेला के निदेशक तपन पटनायक को देश के प्रतिष्ठित संगीत नाटक अकादमी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नई दिल्ली के विज्ञान भवन में शनिवार को आयोजित पुरस्कार वितरण समारोह में देश के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने छऊ गुरु तपन पटनायक को छऊ नृत्य कला के क्षेत्र में बेहतर योगदान के लिए यह अवार्ड प्रदान किया। आपको बता दें कि छऊ गुरु तपन पटनायक राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी छऊ नृत्य पेश कर चुके हैं। इन्होंने कई छऊ नृत्यों की रचना भी की है। कोडरमा में पंचायत चुनाव दो चरणों में होंगे। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की सूचना जारी होते ही कोडरमा जिले के नगर निकाय क्षेत्र को छोड़ अन्य जगहों पर आचार संहिता लागू हो गई है। हालाँकि इस दौरान जिले में संचालित राज्य और केंद्र सरकार की चालू योजनाएँ इससे प्रभावित नहीं होंगी।
कोडरमा जिले में दो चरण उन्नीस और 27 मई को चुनाव होंगे। निष्पक्ष चुनाव को लेकर सभी तैयारी पूरी हो गई है। राज्य चुनाव आयोग द्वारा जारी सूची के अनुसार कोडरमा जिला अंतर्गत सतगावां, डोमचांच और मरकच्चो में दूसरे चरण में, वहीं जयनगर, चंदवारा और कोडरमा प्रखंड में चौथे चरण में मतदान होगा। साहेबगंज से होकर चलेगी Mumbai Malda summer special train. भारतीय रेलवे ने मुंबई से मालदा टाउन के लिए समर स्पेशल ट्रेन चलाने को लेकर नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। Mumbai Malda summer special train का परिचालन 11 अप्रैल से 8 जून तक किया जाएगा। इससे यात्रियों को सफर करने में काफ़ी आसानी होगी। ये समर स्पेशल ट्रेन Jharkhand के हजारीबाग होकर चलेगी। इसके लिए बुकिंग शुरू हो गई है। खूंटी में ईसाई धर्मावलंबियों ने मनाया खजूर पर्व। ईसाई धर्मावलंबियों ने रविवार को खजूर पर्व मनाया। इस अवसर पर सुबह करीब पाँच आरसी महागिरजाघर में फादर शैलेश की अगुवाई में मिसा का आयोजन किया गया। इसके बाद लोयोला हॉस्टल मैदान में खजूर के साथ हजारों की संख्या में विश्वासी शामिल हुए, जहां बिशप विनय ने खजूर डालियों को आशीष दिया। इसके बाद मैदान परिसर में ही जुलूस निकालते हुए सभी महागिरजाघर में आ गए, जहां बिशप विनय ने पूजन विधि को संपन्न किया। मिथिलेश ठाकुर ने खिलाड़ियों को किया सम्मानित। गढ़वा जिला क्रिकेट एसोसिएशन के तत्वावधान में रविवार को चिनिया रोड स्थित होटल रॉयल पद्मावती के सभागार में सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। इसमें गिरिडीह में 20 से 30 मार्च तक आयोजित अंडर 19 के उप विजेता गढ़वा टीम के कोच, कैप्टन सहित सभी खिलाड़ियों को पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर द्वारा सम्मानित किया गया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि दृढ़ इच्छा शक्ति से हर मुकाम को पाया जा सकता है। गढ़वा के खिलाड़ी हौसला रखें, उन्हें हर संसाधन उपलब्ध कराया जाएगा। गढ़वा क्रिकेट के मामले में पहले से भी अपना अलग रखता है। लोबिन हेम्ब्रम को बुला सकते हैं शिबू सोरेन। Jharkhand मुक्ति मोर्चा में उठे विवाद का समाधान करने के सिलसिले में वरिष्ठ विधायक स्टीफन मरांडी ने शनिवार को झामुमो अध्यक्ष शिबू सोरेन और कार्यकारी अध्यक्ष व मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से मुलाकात की थी। उन्होंने कहा कि हर समस्या का समाधान बातचीत से संभव है। शिबू सोरेन जल्द ही विधायक लोबिन हेम्ब्रम को मिलने का समय देंगे। वहीं झामुमो विधायक सीता सोरेन का मामला पारिवारिक है, फिलहाल इस पर घर में ही बात हो तो यह पार्टी के हित में होगा। स्टीफन मरांडी की माने तो विधायक लोबिन हेम्ब्रम से उनकी कोई व्यक्तिगत लड़ाई नहीं है। वह यही चाहते हैं कि मौजूदा गतिरोध खत्म हो, इससे पार्टी और सरकार की छवि खराब हो रही है।
शराब माफिया संजय यादव को बिहार पुलिस किया गिरफ्तार। Jharkhand और बिहार में अवैध शराब के सबसे बड़े माफिया संजय यादव को बिहार के नवादा जिले के अकबरपुर और रजौली थाना पुलिस ने रविवार की अहले सुबह गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी कहां से की गई, इसको लेकर फिलहाल संशय है। बिहार पुलिस के सूत्रों के अनुसार उसकी गिरफ्तारी झुमरी तिलैया नवादा बस्ती स्थित उनके आवास से की गई है। शांतिपूर्ण चुनाव जिला प्रशासन और पुलिस के लिए बड़ी चुनौती। Jharkhand पंचायत चुनाव की घोषणा के साथ ही राज्य सरकार के सामने परीक्षा की घड़ी आ चुकी है। चुनाव के लिए पहले से तैयारियां कर चुके लोग बड़े पैमाने पर मैदान में तो उतरेंगे ही, सत्ता और विपक्ष से जुड़े हजारों लोग भी प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से इस चुनाव का हिस्सा बनेंगे। इसे केंद्र में रख शांतिपूर्ण चुनाव जिला प्रशासन और पुलिस के लिए बड़ी चुनौती होगी। सबसे बड़ी चुनौती आपराधिक घटनाओं पर नियंत्रण को लेकर होगी। चुनाव के दौरान घटनाओं को वारदात होते रहते हैं, इससे इनकार नहीं किया जा सकता। ऐसी घटनाओं को समय रहते रोकना पुलिस के लिए आवश्यक होगा। नक्सलियों के गढ़ बूढ़ा पहाड़ पर Jharkhand पुलिस ने बनाया हेलीपैड। Jharkhand का बूढ़ा पहाड़ क्षेत्र अब धीरे धीरे नक्सलियों से खाली होता जा रहा है। पहले से स्थापित सुरक्षा बलों के कैंप के लोकेशन भी बदलते जा रहे हैं। जैसे जैसे सुरक्षा बल जंगल में घुसते जा रहे हैं, वैसे वैसे उनके कैंप भी आगे बढ़ते जा रहे हैं। संभावना है कि बहुत जल्द पूरे बूढ़ा पहाड़ पर Jharkhand पुलिस की पहुंच हो जाएगी। ताज़ा मामला हेलीपैड बनाने का है। नक्सलियों के गढ़ बुढ़ा पहाड़ पर छत्तीसगढ़ की सीमा से महज डेढ़ किलोमीटर पहले सुरक्षा बलों के बहरा टोली कैंप के पास Jharkhand पुलिस ने हेलीपैड बनाया है, जहां सुरक्षा बलों को उतारने, ले जाने, रेस्क्यू करने व उन्हें जरूरत का सामान पहुंचाने तक पुलिस को मदद मिलेगी। एनटीपीसी नेशनल टूर्नामेंट में dumka के प्रकाश को रजत पदक। सरायकेला खरसावां में तीन से दस अप्रैल तक हुई बालक एवं बालिका तीरंदाजी में कंपाउंड वर्ग में राजस्थान के प्रज्वत ने स्वर्ण और dumka के प्रकाश मांझी ने रजत पदक पर कब्जा जमाया। दोनों के बीच काफी कांटे की टक्कर रही। प्रकाश पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद, युवा कार्य विभाग Jharkhand सरकार द्वारा dumka में संचालित आवासीय तीरंदाजी बालक प्रशिक्षण केंद्र का प्रशिक्षु हैं। Ranchi में चप्पे चप्पे पर तैनात रही पुलिस। रामनवमी को लेकर Ranchi जिले भर में तीन हजार से अधिक पुलिस बल तैनात रहा। रैफ, जिला बल, इको रैफ की कंपनी सुरक्षा के लिए सतर्क थी। ड्रोन से भी नजर रखी जा रही थी। सुरक्षा को लेकर तीन आईपीएस, बारह डीएसपी, पचास से अधिक इंस्पेक्टर सुरक्षा व्यवस्था में लगे रहे। एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा लगातार विभिन्न क्षेत्रों में जाकर सुरक्षा का जायजा लेते रहे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.